अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ NadiyaTanvir और आप देख रहे हैं all about baking by NadiyaTanvir। तो जनाब आज आपको मैं स्टैम्प्स के बारे में बता रही हूँ जिनको कहते हैं sweet stamps. अच्छा, इसकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट थी, मुझे बहुत लोगों ने इनबॉक्स किया कि नादिया इनको कैसे यूज़ करते हैं, आप हमें बताएं। अच्छा, ये मैंने कुछ केक्स पे यूज़ भी की हुई है, आप लोगों ने शायद वो वीडियो नहीं देखी होगी, पुरानी हो गई है थोड़ी सी ना। तो जनाब मैं आपको बड़े आसान तरीके से बताने वाली हूँ, इसके लिए नज़रें मेरे हाथों पर रखिएगा, मुझे सुनते जाइएगा। अच्छा, इन स्टैम्प्स से ना आपकी जो कप केक टॉपर्स हैं, जैसे fondant कप केक्स होते हैं ना कस्टमाइज़, बड़े अच्छे लगते हैं। अक्सर cake के ऊपर आपने नाम देखा होगा कि वो अंदर की तरफ ऐसे ना बड़ा प्यारा सी उसकी लुक आ रही होती है नाम, और फिर उसमें गोल्डन सारा फिलिंग हुई हुई होती है। वो इस तरह के स्टैम्प्स होती हैं। अब ये देखो, इस तरह के स्टैम्प्स आपको कई जगह पे नज़र आती हैं, लेकिन हमें यूज़ करना नहीं आ रहा होता। तो मैं आपको बता देती हूँ कि आपने इसको कैसे यूज़ करना है। देखिए, जो ये वाली स्टैम्प है ना इस तरह की, ये मैंने बहुत पुरानी ली हुई है। अब आपने कहना हाँ जी पता है, चार साल पहले <laughs> जब मैंने नया नया काम शुरू किया था तो मेरे पास जब पैसे आना शुरू हो गए तो मैंने क्या किया कि भाई मैंने सामान ख़रीदना शुरू कर दिया। लेकिन ज़ाहिर है हर एक के हालात एक जैसे नहीं होते। अब कुछ लोग हैं जो काम शुरू करके अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाह रहे हैं, तो उनके लिए तो मुश्किल है ना कि जो अर्न करें तो उसी से सारा का सारा सामान ले लें। उसका ये हल है कि आपके पास अगर let's suppose आपने कोई ऑर्डर है, उसमें से आपने थाउजेंड आपको प्रॉफिट हुआ है, तो उसमें से ना आप आठ सौ अपने घर में या जो भी आपकी ज़रूरत है उस पर लगाइए, बाकी दो सौ का कोई सामान ज़रूर ख़रीद लें आप ना। मतलब मैं मिसाल दे रही हूँ आपको, ठीक है ना। अच्छा देखो, ये स्टैम्प्स ऐसी होती हैं, इनके ऊपर ना ये अल्फ़ाबेट्स चिपके हुए होते हैं, एक तरफ से उभरे हुए होते हैं, एक तरफ से फ्लैट होते हैं, और ये इस तरह से चिपके होते हैं। अच्छा, इनको संभालना भी ना एक स्यापा है, इतना मतलब ये छोटे होते हैं, निकल जाते हैं। मैंने तो इन्हें एयर टाइट ना बॉक्स में डाल के रखे हुए होते हैं। अच्छा, ये मैं आपको ना ज़रा इनकी कितनी किस्म की होती हैं sweet stamps वो भी दिखा रही हूँ। देखें, इस तरह की ये भी मिल जाती है आपको आराम से। ये वाले भी बहुत ही प्यारे लगते हैं cake के ऊपर आप छोटे अल्फ़ाबेट्स भी यूज़ कर सकते हो, ये भी बहुत प्यारे हैं। और एक sweet stamps वो भी होती हैं जो हम लोग अक्सर, मैं cake पे हैप्पी बर्थडे नहीं लिखती हूँ, जो इम्बोस हुई हुई होती हैं, वो भी होती हैं, ठीक है ना। अच्छा, इम्बोस जो होती है ना बाहर की तरफ निकली होती हैं, उनको यूज़ करना आसान होता है बनिस्बत जिसको अंदर की तरफ जो हो जाती है ना ऐसे इंग्रेव्ड टाइप, वो बड़ी मुश्किल हो जाती हैं। वो उनमें आपको जब कलर करना पड़ता है ना गोल्डन वाला, मुश्किल हो जाता है। अच्छा जी, ये देखो, थोड़ा सा मैं आपको डेमो दे देती हूँ। छोटी सी ये वीडियो है आज की, आपको लेकिन इन्फॉर्मेशन बहुत मिलेगी। मैंने fondant ली, ठीक है, उसके ऊपर ये मैं वाइट वाइट क्या डस्ट कर रही हूँ, मैं इसके ऊपर कॉर्नफ्लावर डस्ट कर रही हूँ, मैदा नहीं डस्ट करना कभी भी, कॉर्नफ्लावर डस्ट कर रही हूँ। जनाब दो तीन टिप्स हैं इन sweet stamps को यूज़ करने के लिए, ज़रा जल्दी से आप लोग सुन लीजिए, क्योंकि आप लोग इंपॉर्टेंट बातें ना मिस करते तो लिखते नहीं हो, लिखा ज़रूर करें आप। देखें, आप जब भी sweet stamps बनाओ fondant के अंदर अच्छी खासी टाइलोस डालनी है आपने, ठीक है। जैसे सौ ग्राम fondant है या पचास ग्राम fondant है तो उसके अंदर आप एटलीस्ट टेन ग्राम तो डालोगे ये जो है क्या कहते हैं टाइलोस, नहीं टेन ग्राम ज़्यादा हो जाएगा। टी स्पून मैं बता देती हूँ, वन फोर टी स्पून तो आपने डालना ही डालना, टेन ग्राम बहुत ज़्यादा हो जाएगा। नहीं नहीं, आपने वन फोर्थ टी स्पून डाल देना पचास ग्राम में, और अगर आपका सौ ग्राम है तो हाफ़ टी स्पून डाल देना है, ठीक है, ताकि वो थोड़ी हार्ड हो जाए। हार्ड होने के बाद उन्हें कट कर लेना, जिस भी शेप में आप कट करना चाह रहे हो। कट करने के बाद आपने क्या करना है, इस तरह से स्टैम्प्स में से उतार के, जैसे आप कोई नाम लिख सकते हो, जैसे मैंने नादिया लिखना है या मैंने ऑल अबाउट लिखना है, तो मैं इसके कैपिटल और स्मॉल दोनों मिल जाते हैं इजीली। इस तरह से आपने निकाल के ना सारों को साइड पे रख लेना है और बारी बारी उनको आपने इस तरह से जोड़ के रख देना है और उसके बाद आपने इनको इकट्ठे प्रेस करना है। उससे क्या होगा, बड़ा प्यारा सा वर्ड लिखा हुआ आ जाता है। इस तरह से आप करोगे, ठीक है ना। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनको हमने ध्यान में रखना होता है। अगर तो आपने fondant के अंदर टाइलोस ना डाली, और ये जैसे मैं बना रही हूँ कितना अभी ऐसे ऐसे गिरी गिरी सी fondant है, क्योंकि मैंने ये आपको दिखाना था, मेरे ऑर्डर का तो था नहीं, इसलिए मैंने इसमें टाइलोस नहीं डाली, ताकि ये जब मैं आपको सिखा दूँ दोबारा से मैं इसको मोड़ मार के मोड़ मार के कह रही हूँ <laughs> ऐसे तोड़ ताड़ के दोबारा से मैं ब्लैक डब्बा जो पीछे आपको नज़र आ रहा है ना fondant स्टिक का, उसके अंदर मैं डाल दूँगी, मेरी fondant ज़ाया ना हो। तो अगर मेरे ऑर्डर का होता तो मैं इसके अंदर अच्छा खासा टाइलोस डाल के इसको हार्ड करके फिर इसके ऊपर इंप्रेशन देती। उससे आपके अंदर जो आपने जो उसके अंदर करनी होती है ना गोल्डन फिलिंग, वो भी बड़ी अच्छी हो जाती है। और उसके बाद ये होता है कि उसकी डी शेप नहीं होता, ठीक है। अब आपको ये पिंक वाली स्टैम्प भी यूज़ करके दिखा देती हूँ। ये मैंने कहाँ से बाय की थी ये मुझे याद नहीं आ रहा। <laughs> अच्छा, इन स्टैम्प्स के साथ ही ना आपको यूज़ करना पड़ेगा सबसे बारीक ज़ीरो साइज़ का ब्रश होता है ना, जो बिल्कुल सुई की जैसे उसकी टिप होती है। अब मेरा वो वाला ब्रश तो मिल नहीं रहा था, ये कदरे बारीक था, तो मैंने कहा चलो इसी से आपको सिखा देती हूँ कि किस तरह से आपने जनाब इसको करना है। अब मैंने ये गोल्डन डस्ट ली, गोल्डन डस्ट किसी भी ब्रांड की ले लो आप, लोकल ब्रांड भी ले लो चल जाएगा, क्योंकि अच्छे ब्रांड्स हैं रोल कम, शुगर क्राफ्ट, शुगर फ्लेयर, लेकिन ये आम तौर पे मिलते नहीं हैं, ये इम्पोर्टेड होते हैं। तो आप बेक हाउस की भी यूज़ कर सकते हैं, किसी भी और बेक अवे की भी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, ठीक है। आपने बस जनाब इसको इस तरह से ना हल्के से वेजिटेबल ऑयल, यानी कि घर में जो हमारे खाने वाला ऑयल होता है ना, हम खाना पकाते वक्त यूज़ करते हैं, आपने उसके अंदर थोड़ा सा मिक्स करके इस गोल्डन डस्ट को आपने इस तरह से बारीक वाले ब्रश के साथ करना है। और अब आप देखो मैंने ब्रश को ना सीधा पकड़ा है, टेढ़ा नहीं करना आपने, ब्रश को सीधा पकड़ के आपने इसके अंदर की फिलिंग करनी है। टेढ़ा आप जब थोड़ा सा भी स्लांट करोगे ना ये फैल जाता है। अभी मैं सीधा करके कर रही थी तो फिर इतना ज़्यादा कहीं ना कहीं थोड़ा सा फैल गया। उसकी वजह ये थी कि मैंने fondant को हार्ड नहीं किया हुआ था, ठीक है ना। मैंने रैंडम आपको सिखाया, अगर मेरे ऑर्डर का होता तो मैंने पहले इसका ये राउंड कट करके काफ़ी देर तक इसे छोड़ देना था, ओवरनाइट छोड़ देती। अगले दिन मैंने इसके ऊपर इंप्रेशंस देने थे, जैसे मैं नादिया लिखती, कोई चीज़ लिखती।
मैंने इस तरह से इम्प्रेशन देने थे, वो बिल्कुल ना नरम पड़ता है ना कुछ होता है, वो बहुत सही रहता है, ठीक है। अब ये आपको छोटा मोटा आइडिया हो गया होगा कि मैं किस तरह की बात आपको समझाना चाह रही हूँ। ये देखिए मेरे हाथ में कॉर्नफ्लोर लगा था, वो मैंने साथ ही इसके ऊपर लगा दिया। और इस वक्त मैं बातें साथ साथ ना ये वीडियो आप लोगों को तो ज़ाहिर है मैं वॉइस ओवर करके भेजती हूँ, लेकिन उस वक्त मेरी ना सिस्टर इन लॉ यानी मेरी जेठानी आई हुई थी और हमने जाना था मार्केट शॉपिंग के लिए, तो वो मेरा वेट करी थी। मैंने कहा बस आप ही दो मिनट रुक जाए, मैं ना ये ज़रा बस वीडियो बना लूँ। तो साथ साथ हम बातें भी कर रहे थे और साथ साथ ये मेरी वीडियो बन रही थी। तो बस फिर इसलिए मैंने ना स्टैम्प्स का तो कब का सोचा हुआ था कि मैं जैसे ही फ्री होंगी ना मैंने ये सिखाना है, क्योंकि मैंने पहले भी ये चीज़ सिखाई है लेकिन काफ़ी टाइम हो गया था सिखाए हुए ना। तो अब ये है कि जनाब मैं आपको ना इसके बारे में और ज़्यादा थोड़ा सा गाइड कर देती हूँ। तो जनाब आपको समझ आ गई ना थोड़ी सी कि आपने ब्रश को पकड़ना कैसे है। ये देखिए ब्रश की टिप देख लो आप कितनी बारीक है, लेकिन ये ये भी मोटी है। और ये आप देख लो वाइट वाइट क्या लगता जा रहा है, ये कॉर्नफ्लोर था, कॉर्नफ्लोर मेरे हाथ पे लगा था, वो ब्लैक पे बार बार लग रहा था। इसलिए मैंने आपसे कहा है कि आपने जब भी इन स्टैम्प्स को यूज़ करना है आपने इनको बना के रख देना है, उसके बाद इसमें ब्रश करना है, पहले नहीं करना वरना डी शेप हो जाती हैं। इन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि अक्सर केक्स के ऊपर ये लगी होती हैं, अक्सर आपने देखा होगा कि ऐसे पट्टी सी लगी होती है, उसके ऊपर लगे होते हैं, ये बहुत खूबसूरत लगते हैं, ये हर तरह के मिल जाते हैं। अच्छा अब मैं आपको ना एक और चीज़ दिखाने वाली हूँ। आपने अक्सर देखा होगा मुख्तलिफ बेक शॉप्स पे इस तरह की लिखी होती हैं, वो आप पूछो तो वो कहते हैं जी ये स्टैम्प्स हैं। तो ये इस तरह की स्टैम्प्स होती हैं प्लास्टिक की ट्रांसपेरेंसी। इनको भी फिलिंग करना ना थोड़ा मुश्किल ही काम है, लेकिन मैं आपको ये भी करके दिखाती हूँ। जैसे वो देखो पीछे जो ब्लैक वाला लव लिखा है ना, ये इस लव का इंप्रेशन देगा, ठीक है। अब मैंने इसको उल्टा करके रख दिया, जो उभरी हुई सतह होगी ना वो नीचे की तरफ रखनी है और हम ऊपर से ऐसे प्रेस कर देंगे तो वो पूरा इसके ऊपर इंप्रेशन आ जाएगा, ठीक है ना। और उसके बाद हम इसको करेंगे। अच्छा कुछ लोग क्या करते हैं, जैसे जो उभरी हुई सतह होती है ना इनकी, जहाँ पे लव ऐसे लिखा है, उसके ऊपर पूरे पे गोल्ड डस्ट अप्लाई पहले ही कर देते हैं, ड्राई ड्राई सी ना, उसके बाद उसको दबा देते हैं, तो ये देखें बड़ा अच्छा सा इंप्रेशन आ जाता है। समझ आ गई मेरी बात की? मैं वाइट पे भी करके दिखा सकती थी, लेकिन पता क्या होता कि वो वाइट पे इतना नुमाया नहीं होना था, इसलिए मैं ब्लैक पे करके दिखा रही हूँ। और मैंने इस वजह से इसमें टाइलोस नहीं डाली कि यार चलो दोबारा मेरे काम आ जाएगा। अब ये देखो मैंने इस तरह से कैविटी को फुल कर रही हूँ, फिल कर रही हूँ किस तरह से। इसमें ब्रश को मैंने हल्का सा टेढ़ा किया और थोड़ा सा बस आपने एहतियात से काम करना होता है, अदरवाइज़ क्या होता है कि इसकी बहुत जल्दी ये डस्ट फैल जाती है। अच्छा एक और चीज़ आती है बेक अवे पे मैंने देखी थी, वो नहीं आती स्पिरिट, स्प्रिट बोलते हैं उसको ना, जो इवेपोरेट हो जाती है, वो भी बहुत सही रहती है। अब जैसे ये ऑयल है, स्टैम्प पे मैंने ऑयल लगाया ना, तो इसको अगर पूरी रात रखेंगे तो सुबह तक लिटिल बिट ड्राई हो जाएगा, लेकिन फिर भी हाथ पे कहीं ना कहीं गोल्ड डस्ट लग जाती है। लेकिन जब आप इवेपोरेटर से या स्प्रिट इसके अंदर मिलाते हो ना, जो एडिबल होती हैं, तो उससे ना ये ड्राई भी हो जाता है और वो हाथों पे भी नहीं लगता। ये एक बड़ी अच्छी बात है, लेकिन मैंने मंगवाया नहीं कभी, मैं मंगवाऊँगी ज़रूर, अगर मंगवाया तो मैं आप लोगों को बताऊँगी भी ज़रूर।
कि मैंने इसको यूज़ किया, क्या रिज़ल्ट था। लेकिन उससे जो अक्सर लोग कहते हैं ना, वो हाथों पे लग रहा है गोल्डस्ट या cake के ऊपर लग रहा है, वो नहीं लगेगा। ये एक अच्छी बात हो जाएगी। तो आप लोग बेक अवे से ना मंगवा सकते हो, ठीक है। अब आपको थोड़ा बहुत आइडिया हुआ। अब ये देखिए, मैं रफ़ रफ़ ही कर रही हूँ क्योंकि मैंने आप लोगों को सिर्फ एक रैंडम आइडिया देना था, अदरवाइज़ इसकी फीलिंग बहुत एहतियात से होती है। ज़रा सा भी होता है ना कि मतलब कोई चीज़ बाहर ना निकले, जितनी नीटनेस से आप काम करोगे ना उतना ही प्यारी ये स्टैम्प लगती है। अच्छा, इस तरह के मैंने काफ़ी चीज़ें बनाई हुई हैं। मेरे शफ़ाकिन केक्स हैं ना, उस वाले पेज के ऊपर लिखी हुई हैं मेरी, आ, मतलब काफ़ी सारी चीज़ों की तस्वीरें हैं। आप लोगों के पास टाइम हो तो इंस्टाग्राम पे शफ़ाकिन केक्स को ज़रूर विज़िट करना और नीचे तक जाके देखना कि पहले मेरे कितने गंदे cake होते थे, फिर मेरे इतने अच्छे हो गए cake. <laughs> तो जनाब शुरू से तो कोई भी एक इतना अच्छा काम नहीं कर रहा होता, आहिस्ता आहिस्ता सबके ही मतलब होता है ना कि आहिस्ता आहिस्ता सबका काम बढ़ता चला जाता है। अच्छा जी, आप लोगों के मैसेजेस आए कल दो तीन दिन से, ज़ाहिर है मेरी ब्राउनी की क्लास थी, मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी थी, ग्रुप भी था व्हाट्सएप का हेल्प के लिए। उसके बाद फिर मैंने काफ़ी चीज़ें गाइड भी की, फिर लोग रजिस्ट्रेशन के लिए भी आए थे, फ़ोन मेरे पास था, लेकिन शुक्र है कि आज चला गया रूबा के पास और आज मैं थोड़ी सी वेली होंगी तो कल और अच्छी सी वीडियो आप लोगों के लिए बनाऊंगी, क्योंकि ना फिर बहुत मुश्किल हो जाती है कि मतलब ज़ाहिर है इंसान हूँ, थक भी जाती हूँ और फिर घर के काम भी बड़े हैं, बड़े सारे मेरे पे ज़िम्मेदारी हैं कि मैंने अभी शॉपिंग करनी है। देख लो शॉपिंग भी कोई ज़िम्मेदारी है <laughs> मेरे लिए। अच्छा जी, अब आपने मुझे बताना है, आपको ये छोटी सी वीडियो समझ आई, मतलब आपको थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर हुआ ये स्टैम्प्स के हवाले से। अगर आपको अच्छा लगेगा तो मज़ीद इसके ऊपर फर्दर वीडियो भी बना दूंगी मैं, ठीक है। चलिए तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, बहुत सारा प्यार मेरी तरफ से। अल्लाह हाफिज़।